Hello friends, welcome to think tank. मेरा नाम है शेख लाल। उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हमारा जो लेक्चर चल रहा है वो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल, आज उसका Gandhian era का सेकंड पार्ट रहेगा, जो इससे कंप्लीट हो जाएगा Gandhian era पूरा, ठीक है। तो इससे पहले हमने गांधी एरा का फर्स्ट वीडियो पार्ट जो है वो आप प्लीज़ वॉच कीजिए और उसके बाद हम आज सेकंड पार्ट जो है वो स्टार्ट करेंगे। तो अभी तक हमने स्टार्ट का लास्ट में हमने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट देखा था और उसके बाद जो है वो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी हमने किया था डिस्कस। और अब आते हैं राउंड टेबल समिट्स पे। दोस्तों, ये राउंड टेबल समिट्स हुए थे, तीन राउंड टेबल समिट्स हुए थे कंटिन्यूअसली 1930, 1931, 1932, ठीक है। तो फर्स्ट राउंड टेबल समिट में जो था वो 1930 में स्टार्ट हुई और उसमें जो वाइसराय था वो था लॉर्ड इरवाइन, ठीक है। और इसमें क्या था, इनका मेन मोटिव था ये कि इंडिया में इलेक्शंस करवाना, कॉन्स्टिट्यूशन लाना, ठीक है। तो 87 परसेंट ने पहले राउंड टेबल में पार्टिसिपेट किया और इसमें कांग्रेस ने बाइकआउट किया था। और मेन लीडर जो थे, कभी पूछा जाता है, बी आर अंबेडकर, मोहम्मद अली जिन्ना, तेज बहादुर, ये मेन लीडर्स थे और कांग्रेस ने इस समिट को बाइकआउट किया था, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, फिफ्थ ऑफ मार्च को एक पैक्ट होता है between Gandhi and Irwin, Lord Irwin. वो इसलिए पैक्ट होता है, Gandhi ji on the behalf of जो है कांग्रेस उनसे मिलता है और उनसे ये पैक्ट करता है कि आने वाले जो सेकंड राउंड टेबल है उसमें आप पार्टिसिपेट कीजिए, इरवाइन का ये कहना था। तो एक एमओयू साइन होता है, चलो अभी हम सेकंड राउंड टेबल जो है वो उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। फिर उसके बाद fifth of March second round table summit जो है वो सेवन्थ ऑफ सितंबर को स्टार्ट होता है टू दिसंबर 1931, ठीक है। इसमें वाइसराय जो था वो था लॉर्ड विलिंगटन, क्लियर। और उसमें जो है गांधी जी ने जो रिप्रेजेंट किया था कांग्रेस को, और इसमें क्या था, सरोजिनी ने रिप्रेजेंट किया था इंडियन वुमेन को, क्लियर। और जो बी आर अंबेडकर थे और मोहम्मद अल्लाह जिन, मोहम्मद अली जिन्ना थे, इन्होंने इसमें इस राउंड टेबल समिट में इन्होंने मांग की थी कि हम सेपरेट इलेक्शन करेंगे, यानी हिंदूज एरियाज़ में हिंदू को सेलेक्ट करेंगे, मुस्लिम्स एरियाज़ में मुस्लिम पॉपुलेटेड एरियाज़ में मुस्लिम्स को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो तब जाके हम इलेक्शन करेंगे। तो इन्होंने सेपरेट इलेक्शन किया, सेपरेट इलेक्शन का डिमांड किया, तो गांधी जी इससे खुश नहीं थी, वो नहीं थे। गांधी जी ने कहा था कि नहीं, हम पूरे जनरल इलेक्शंस करेंगे, तो जिसको वोट देना होगा वो उसको देगा, ठीक है। तो इस वजह से ये सारी चीज़ें जो है वो बाकी जो जितने भी मेंबर्स थे वो, वो देख रहे थे। तो इससे क्या हुआ, वो भी चाहते थे कि इनके सामने कुछ होना ही चाहिए इनके आपस में। तो फिर एक थोड़ा सा वो झगड़ा सा टाइप हो गया था Gandhi ji and this B R Ambedkar. तो उसके बाद एक पैक्ट होता है इनके दरमियान जो उनका, जिसका नाम है पूना पैक्ट। ये होता है 24 सितंबर 1932।
टू में। तो जो जगह थी वो यरवाडा सेंट्रल जेल में हुआ था। इसमें जो मीडिएटर थे वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और थे एम एम मालविया। ठीक है, तो इन दोनों ने आ, कहा कि आप आपस में झगड़ा झगड़ा मत कीजिए, आप आपस में हमें बटना नहीं है, हमें यूनाइट रहना है, तब जाके हम किसी मसले का हल जो है वो निकाल सके। तो इनका दरमियान एक पैक्ट हुआ जिसको हम कहते हैं Poona pact. It was all about connect between Gandhi ji and B R Ambedkar. ठीक है, उसके बाद थर्ड राउंड टेबल समिट हुई, लेकिन उन दोनों समिट्स का नतीजा जो था वो बिल्कुल ज़ीरो था, नल था। उसके बाद थर्ड राउंड टेबल समिट कब हुआ? वो हुआ नाइनटी सेवनटीन नवंबर to twenty fourth of December 1932। इसमें क्या था? इसमें भी कुछ नहीं था, 46 लोगों ने पार्टिसिपेट किया ओनली, और कांग्रेस एंड मोहम्मद अली जिन्ना ने भी उसमें बाइकआउट किया था। यानी अब अगर क्वेश्चन आपसे पूछता है कि वो कौन सा, कितने समिट्स में कांग्रेस ने रिप्रेजेंट किया था राउंड टेबल में, तो एक समिट में, एक राउंड टेबल में कांग्रेस ने रिप्रेजेंट किया था और मोहम्मद अली जिन्ना ने दो समिट्स में रिप्रेजेंट किया, और only B R Ambedkar was the only person who participated in all the three round table summits. तो बी आर अंबेडकर ने जो है वो तीनों समिट जो है वो उन्होंने पार्टिसिपेट किया। ठीक है, तो यहाँ तक हमारा Gandhian era जो है वो कंप्लीट हुआ। I hope आपको यहाँ तक सारी चीज़ें जो है वो क्लियर हो गई होंगे। Thank you so much, please support करते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए। Bye bye, God bless you all.